आज तक आपने शायद बहुत सारे स्मार्टफोन देखा होगा, बट इस video पर मैं आप सभी को ऐसे पांच यूनिक स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में शायद आपको आज तक नहीं पता था। अगर आपको इन सभी स्मार्टफोन के बारे में पता था तो फिर आप वो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको किन किन स्मार्टफोन के बारे में इस video पर बताया गया जो भी स्मार्टफोन है इसमें से पता था। तो आज की इस video पर मैं आप सभी को बताऊंगा कि ऐसे यूनिक स्मार्टफोन क्या है। आई I mean mean, इस video पर मैं इन सभी स्मार्टफोन को यूनिक क्यों कह रहा हूँ, तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो फिर आप आज इस video को लास्ट तक देखिए। उसके पहले आप इस video को एक लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें। मेरे लिस्ट पे जो सबसे पहला फ़ोन है, I mean unique phone है, वह है meizu zero। ये जो meizu zero phone है ये एक चाइनीज़ ब्रांड का फ़ोन है और ये जो फ़ोन है इसमें खासियत क्या है, आई I mean इस फ़ोन को मैं यूनिक क्यों कह रहा हूँ, तो इस फ़ोन पर आपको जो है एक भी होल या फिर एक भी छेद देखने को नहीं मिलेगा। टोटली सील्ड फ़ोन है। आपको ये फ़ोन मतलब इस फ़ोन पर आपको स्पीकर का भी छेद देखने को नहीं मिलेगा। इस फ़ोन पर एक ऐसा सॉफ्टवेयर यूज़ किया गया है जो कि इस सॉफ्टवेयर की मदद से इस फ़ोन से जो साउंड है वो निकालता है, बट इस फ़ोन पर स्पीकर का भी जो होल या फिर स्पीकर का भी जो छेद होता है वो इस फ़ोन पर आपको नहीं मिलेगा। और इस फ़ोन पर आईपी रेटिंग की अगर मैं बात करूँ तो इस टाइम पे सभी फ़ोन पर आईपी रेटिंग दिया जाता है, बट इस फ़ोन पर आईपी रेटिंग का ज़रूरत ही नहीं है, because इस फ़ोन पे छेद ही नहीं है, किसी भी तरह का छेद नहीं है। ये जो फ़ोन है ये 2019 में लॉन्च हो गया था, बट ये जो फ़ोन है अभी तक मार्केट पे नहीं आया है। बट इस फ़ोन पर बहुत सारे नए एंड एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है। लाइक ये जो फ़ोन है ये वायरलेसली चार्ज होता है, इस पर किसी भी तरह का चार्जिंग पोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये जो फ़ोन है इसमें ई सिम का यूज़ किया गया है, फिजिकली सिम आप इस फ़ोन पर एंटर नहीं करा सकते। तो ये जो फ़ोन है इसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा है एंड इतना एडवांस टेक्नोलॉजी है, आई I mean इस फ़ोन पर एक भी छेद नहीं है, एक भी होल नहीं है, तो यूज़र को अगर बाद में प्रॉब्लम हो सकती है इस फ़ोन को यूज़ करते करते, तो इसीलिए शायद अभी तक ये जो फ़ोन है वो मार्केट पर नहीं आया है। बट ये जो फ़ोन है meizu zero, ये 2019 में मेइज़ू ब्रांड ने, मेइज़ू चाइनीज़ ब्रांड ने लॉन्च कर दिया था। तो इसीलिए मुझे लगता है कि ये फ़ोन एक Unique Phone है मेरे लिस्ट पर, इसीलिए मैंने इसको ऐड किया है। इसके बाद जो दूसरा Unique Phone है उसका नाम है xiaomi mi mix alpha। ये जो फ़ोन है इस फ़ोन को ऑफिशियली तो लॉन्च कर दिया था, बट ये जो फ़ोन है वो मार्केट पर नहीं आया है। तो इस फ़ोन को इसने यहाँ पर मतलब डिस्ट्रॉय भी नहीं किया है और मार्केट पर भी नहीं लाया है, बट ये फ़ोन ऑफिशियली लॉन्च ज़रूर हो चुका है, xiaomi mi mix alpha। इस फ़ोन का खासियत क्या है, मैं क्यों इस फ़ोन को यूनिक बता रहा हूँ?
तो ये जो फ़ोन है, ये फ़ोन भी 2019 पे लॉन्च किया गया था। सो, 2019 पे आप सभी को शायद याद होगा कि सैमसंग का सबसे पहला जो फोल्डेबल फ़ोन है वो आया था। तो ये क्या ये फ़ोन फोल्डेबल है? नहीं, ये फ़ोन फोल्डेबल नहीं है, बट उस टाइम के हिसाब से ये जो फ़ोन है बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। वो क्यों? तो ये जो फ़ोन है, इस फ़ोन की ना राइट साइड पे और ना लेफ्ट साइड पे, दोनों साइड पर ही बेजल नहीं है, सिर्फ ऊपर की साइड पे थोड़ा सा है एंड नीचे की साइड पे थोड़ा सा है। इस फ़ोन का जो डिस्प्ले है, इस फ़ोन की डिस्प्ले को इस तरह से मोड़ के रखा गया है, मतलब जैसे राइट एंड लेफ्ट साइड पर मोड़ के रखा गया है। और इस फ़ोन का जो रियर पैनल है उसको भी डिस्प्ले से ही यहाँ पर कवर किया गया है और यहाँ पर एक पतला सा स्ट्रिप देके यहाँ पर उस डिस्प्ले को कवर किया गया है ताकि आपको पता ना चले कि डिस्प्ले ख़त्म कहाँ पे हो रहा है। मतलब उस टाइम के हिसाब से ये जो फ़ोन है बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। राइट एंड लेफ्ट साइड पर बिल्कुल भी बेजल नहीं है, सिर्फ ऊपर की साइड पर नीचे की साइड पे थोड़ा सा बेजल है। तो इसीलिए मुझे लगा कि ये जो फ़ोन है ये बहुत ही ज़्यादा एक Unique Phone है, इसीलिए मैंने मेरे लिस्ट पर इस फ़ोन को ऐड किया है। इसके बाद जो तीसरा Unique Phone है वो है lg wing। ये जो LG ब्रांड है ये पहले बहुत ही नए नए फ़ोन लॉन्च करता था, बट अभी स्मार्टफोन की मार्केट पर ये और कंपटीशन पे नहीं है। LG स्मार्टफोन की मार्केट को छोड़ दिया है, बट छोड़ने से पहले LG ने 2020 में एक फ़ोन लॉन्च किया था जिसका नाम दिया गया था lg wing। बट इस फ़ोन में खासियत ऐसा क्या है, मैं क्यों इस फ़ोन को यूनिक बता रहा हूँ? तो इस फ़ोन पर जो है दो डिस्प्ले लगा हुआ था। जो मेन डिस्प्ले था वो मेन डिस्प्ले यहाँ पर 90 डिग्री एंगल पे रोटेट करता था एंड उसके बाद जो सेकेंडरी डिस्प्ले था उससे आप बहुत सारे काम कर सकते थे। आई मीन मेन डिस्प्ले पर आप गेम खेल सकते थे एंड जो सेकेंडरी डिस्प्ले है उस पर आप गाना सुन सकते थे। एंड जब मेन डिस्प्ले को आप 90 डिग्री एंगल पर रोटेट कर देते हैं तो ये जो फ़ोन है वो टी शेप लाता है, मतलब टी शेप में देखने को लगता है ये फ़ोन। और इसके बाद आप शायद यहाँ पर मेन डिस्प्ले पे जो है आप वीडियो कॉल कर रहे हैं तो फिर आप जो सेकेंडरी डिस्प्ले है उस पर आप और कुछ दूसरा टास्क कर सकते हैं। आई I mean mean, आपको यहाँ पर दो डिस्प्ले मिलता था। और इस फ़ोन का जो वेट था वो लगभग मुझे जितना पता है कि 260 ग्राम के आसपास था। तो इसीलिए ये फ़ोन एक Unique Phone लगा मुझे, इसीलिए मैंने मेरे लिस्ट पर इस फ़ोन को भी ऐड किया, lg wing, जो कि 2020 की लास्ट में शायद LG ने लॉन्च किया था। और इसके बाद LG और स्मार्टफोन की मार्केट पर नहीं रहा, LG स्मार्टफोन की मार्केट से दूर चला गया। इसके बाद जो फोर्थ Unique Phone है वो है tecno phantom x2 pro। ये जो ब्रांड है इसको किंग ऑफ अफ्रीका भी कहा जाता है। ये बाकी ब्रांड की तरह इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, बट इस ब्रांड के पास कुछ ऐसे Unique Phone है जिसमें से एक Unique Phone है tecno phantom x2 pro। अब इस फ़ोन को मैं यूनिक क्यों कह रहा हूँ, तो ये tecno phantom x2 pro phone है, इस पर आपको 50 मेगापिक्सल का रिट्रैक्टेबल पोर्ट्रेट कैमरा मिल जाएगा, जो कि अभी तक ऐसा फीचर्स, ऐसा कैमरा फीचर्स एक भी स्मार्टफोन पर आपको देखने को नहीं मिलेगा जितना मुझे पता है। आपको सिर्फ ये जो tecno phantom x2 pro है उसी फ़ोन पर देखने को मिलेगा। तो इसीलिए मुझे ये भी जो फ़ोन है ये बाकी फ़ोन के मुकाबले में थोड़ा सा अलग लगा, इसीलिए मैंने मेरे Unique Phone की लिस्ट पर इस फ़ोन को भी ऐड किया है। इसके बाद जो लास्ट Unique Phone है वह है lenovo legion y90। अब मैं इस फ़ोन को यूनिक क्यों कह रहा हूँ, तो देखिए इस टाइम पे गेमिंग फ़ोन की अगर मैं बात करूँ तो गेमिंग फ़ोन के ब्रांड जो है इस टाइम पे लाइक जैसे कि रेड मैजिक है, ब्लैक सर्क है, एसूस है, ये कुछ पॉपुलर ब्रांड का जो गेमिंग फ़ोन है बहुत सारे यूज़र को पसंद आता है, बहुत सारे यूज़र इन सभी ब्रांड का जो गेमिंग फ़ोन है उसको पसंद करते हैं। बट ये जो lenovo legion y90 है ये भी एक बेस्ट गेमिंग फ़ोन है मुझे लगता है, क्योंकि ये जो फ़ोन है इसको मैं यूनिक क्यों कह रहा हूँ, देखिए इस फ़ोन की जो परफॉर्मेंस है या फिर फ़ोन का जो इंटरनल पार्ट्स है वो तो बहुत ही अच्छा है, बट अगर मैं एक्सटर्नल पार्ट्स की बात करूँ, अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ, लुक की बात करूँ, तो उसके मामले में भी ये जो फ़ोन है बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, क्योंकि ये जो फ़ोन है इस फ़ोन का जो कैमरा मॉड्यूल है वो एकदम नीचे की साइड पे है, ना ही ऊपर में है और ना ही मिडिल पे है, एकदम नीचे की साइड पे इसका कैमरा मॉड्यूल को दिया गया है, जिस वजह से मुझे ये फ़ोन बहुत ज़्यादा यूनिक लगा। इसका जो डिज़ाइन है वो भी यूनिक है एंड इसका जो इनोवेशन है वो भी बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगा मुझे, जिस वजह से मैंने इस फ़ोन को मेरे यूनिक लिस्ट की फ़ोन पर ऐड किया है। तो इस video पर मैंने ap saviko ऐसे पांच Unique Phone के बारे में बताया है जिसके बारे में शायद आपको आज तक नहीं पता था। अगर आपको पता था इनमें से किसी भी एक फ़ोन के बारे में तो फिर वो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको आज का video पसंद आया है तो video को एक लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक करें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी देखने के लिए। मिलता हूँ मैं आप सभी से दूसरे video पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।